हेलो एवरीवन, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि MCOM 3rd Sem 2023-2024, यानी अगर आप दोस्तों जम्मू यूनिवर्सिटी से directorate of distance education university of Jammu से MCOM 3rd Sem में हैं तो आपके जो यहाँ पर थर्ड सेमेस्टर के इंटरनल, इंटरनल असेसमेंट, ठीक है, इंटरनल असेसमेंट असाइनमेंट्स जो हैं वो आपको किस तरीके से तैयार करने हैं, किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, वो सारी डिटेल यहाँ पर बताई गई है। ठीक है, देख लीजिए यहाँ पर क्या लिखा गया है, please follow the below mention instructions carefully, यानी जो भी इन्होंने नीचे यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दी हैं इनको आपको ध्यान में रखना है और अपने असेसमेंट जो असाइनमेंट आपके हैं, अ, MCOM 3rd Sem के वो आपको तैयार करने हैं। सबसे पहले देख लीजिए कि हर एक सब्जेक्ट की जो असाइनमेंट है वो आपको सेपरेट फाइल कवर में, अ, यानी कि, अ, वो आपने तैयार करनी है। ठीक है, सेपरेट फाइल कवर उसका होना चाहिए जिसके ऊपर, अ, क्या लिखा होना चाहिए दोस्तों, आपका नेम लिखा होना चाहिए, आपका एनरोलमेंट नंबर उस पर, अ, जो है वो इंडिकेट करना चाहिए, यानी उसमें, अ, दिखना चाहिए। सब्जेक्ट और कोर्स नंबर आपको उसके ऊपर लिखना है, सेमेस्टर कौन सा है वो आपको लिखना है, इवेल्युएटर सिग्नेचर आपको उसके ऊपर करने हैं, और जो आपका पर्सनल व्हाट्सएप और कॉन्टैक्ट नंबर होगा वो भी इसके ऊपर आपको लिखना पड़ेगा। इसके अलावा जो आपकी ईमेल आईडी होगी वो भी आपको वहाँ पर मेंशन करानी है। और जैसे मैंने आपको बल-, बताया कि दोस्तों सेपरेट फाइल कवर आपको हर एक सब्जेक्ट के जो असाइनमेंट होंगे उसके लिए आपको सेपरेट फाइल का कवर इस तरीके से लगाना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पर लिखा गया है कि जो आपके असाइनमेंट होंगे उनके लिए आप ए फोर साइज जो का, अ, जो पेपर होगा, जो शीट्स होंगी वो A four size plain on the other side, ruled on one side और प्लेन जो है वो दूसरे साइड होना चाहिए। और इन्हीं ए फोर साइज की शीट्स पर ही आपको अपने असाइनमेंट्स जो हैं वो लिखने पड़ेंगे। और असाइनमेंट के जो पेपर होगा उसके एक ही साइड में आप लिखोगे, डबल साइड जैसे हम लिखते हैं ना, डबल साइड आपको नहीं लिखना है, एक साइड को आपने छोड़ देना है और एक ही साइड में आपको लिखना पड़ेगा। ओनली कार्डबोर्ड फाइल्स, जो कार्डबोर्ड फाइल्स होंगी with only tags no clips, ठीक है, तो ये यहाँ पर यूज होने चाहिए। Photo copy of the enrolment card, जो फोटो कॉपी होगी एनरोलमेंट कार्ड की वो आपने अटैच करनी है after the index page of the subject file. जो सब्जेक्ट फाइल का इंडेक्स पेज होगा, अ, उसके आफ्टर में आपको क्या अटैच करना है, फोटो कॉपी एनरोलमेंट कार्ड की। ठीक है, attempt all the assignment carefully, आपको सारे के सारे असाइनमेंट्स जो हैं वो केयरफुली जो हैं वो अटेम्प्ट करने हैं। और there is no provision for revaluation, तो रिवॉल्वेशन का कोई भी यहाँ पर प्रोविजन नहीं बताया गया है।
Assignment have to be hand written, assignments जो हैं वो हैंड रिटन होने चाहिए, यानी आपने खुद के लिखे होने चाहिए बाय the candidate themselves, ठीक है, खुद से आपको ये असाइनमेंट लिखने हैं। Assignments in five separate file, in five separate files have to be submitted in M Com section. तो जो आपके असाइनमेंट होंगे वो आपको सबमिट करने हैं एम कॉम सेक्शन जो होगा, डायरेक्टोरेट ऑफ डिस्टेंस एजुकेशन का जो एम कॉम सेक्शन होगा वहाँ पर आपको अपने असाइनमेंट जो हैं इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखकर तैयार करके वहाँ पर आपको सबमिट करने हैं। As per the date notified and no files will be shall accepted after the notified date. तो जो भी इन्होंने डेट दी होगी उन्हीं डेट्स के अंदर अंदर दोस्तों आपको अपने एम कॉम सेक्शन में जाकर अपने असाइनमेंट जो हैं सबमिट करने हैं। उसके अलावा अगर डेट के बाद अगर आप वहां पर जाते हो, डेट आपकी ख़त्म हो जाती है असाइनमेंट सबमिट करने की, उसके बाद अगर आप जाते हो तो किसी भी कीमत पर आपके असाइनमेंट जो हैं ये एक्सेप्ट नहीं करेंगे। Enrolment number as well as course number should be written carefully. जो आपका एनरोलमेंट नंबर होगा, जो कोर्स नंबर होगा, वो आपको वहाँ पर लिखना है दोस्तों, केयरफुली ध्यान में रखना है आपको, कुछ गलत इस तरीके से मत कर लीजिएगा। तो आपको एनरोलमेंट नंबर और कोर्स नंबर आप चेक करके वहाँ पर केयरफुली जो है वो लिखेंगे। ऑन the outer cover, ठीक है, बाहर से जो फाइल के बाहर से कवर होगा, outer cover as well as the index page of the file, ठीक है, इंडेक्स पेज जो फाइल का होगा वहां पर भी लिखोगे, आउटर कवर पेज जो होगा वहां पर भी आप ये लिखोगे एनरोलमेंट नंबर और course number. Only blue pen जो होगा उसी का यूज करोगे, जैसा आप जानते हो रेड पेन का यूज तो हम कहीं पर भी नहीं करते हैं। ईच असाइनमेंट कैरी, हर एक असाइनमेंट जो है वो 10 मार्क्स का होगा, that is 20 marks for two assignment. दो असाइनमेंट का कितने होगा, 20 मार्क्स आपको मिलेंगे और 20 मार्क्स का होगा। Answer to each assignment should be within 700 और 800 वर्ड्स। तो हर एक असाइनमेंट जो होगा, जैसे टू असाइनमेंट होगा तो 10-10 मार्क्स के ये रहेंगे, तो हर एक असाइनमेंट जो है वो 700 से 800 वर्ड्स का, मतलब इसी के अंदर 700 से 800 वर्ड्स की रेंज में ही आपको लिखना है, इससे ज़्यादा वर्ड्स का नहीं लिखना है। The assignment shall be accepted. देखो असाइनमेंट आपके कब से एक्सेप्ट किए जाएंगे, 1 जैन 2024 से लेकर 5 जैन 2024 तक आपके जो असाइनमेंट हैं वो आप वर्किंग जो डेट्स होंगी, ठीक है, उनमें आप यहाँ पर जमा कर सकते हैं। इसके अलावा देख सकते हो आप ड्यूरिंग वर्किंग आवर्स, ठीक है, वर्किंग आवर्स भी होना चाहिए, जैसे 10 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक आप असाइनमेंट सबमिट कर सकते हो इन डेट्स में। और 1:30 से लेकर 2:30 जो लंच टाइम होगा, लंच ब्रेक के अलावा इसको इन्होंने एक्स एक्सक्लूड कर दिया है यहाँ से ये आधे घंटे का यहाँ पर थर्टी मिनट्स का यहाँ पर ये आ, मतलब लंच का टाइम रहेगा। तो इसको छोड़कर सुबह के 10 बजे से लेकर 5 बजे तक आप अपने असाइनमेंट जो हैं वो जमा कर सकते हैं। और in no case assignment shall dates be extend, तो किसी भी केस में ये जो एक एक दो हज़ार चौबीस यानी एक जन दो हज़ार चौबीस से लेकर पाँच जन दो हज़ार चौबीस जो भी डेट बताई गई है, ये किसी भी कीमत पर ये जो आपके असाइनमेंट की डेट है ये एक्सटेंड नहीं होने वाली है। तो नीचे आप यहाँ पर देख लीजिए, ये सब्जेक्ट वगैरह होंगे आपके, जैसे M com C three three five zero entrepreneurship and new ventures के अंदर आपको कौन कौन से यहाँ पर ये क्वेश्चंस बताए गए हैं जो आपको लिखने हैं। इस तरीके से M com C three five one, M com F C three five two, इस तरीके से आप यहाँ पर चेक कर लीजिएगा। दो दो क्वेश्चंस यहाँ पर बताए गए हैं, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया दस दस मार्क्स के रहेंगे। सेवन हंड्रेड से लेकर सेवन हंड्रेड वर्ड से लेकर एट हंड्रेड वर्ड्स के अंदर अंदर ये आपको कंप्लीट करना है। ठीक, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल होने के बाद इस तरीके से आप चेक करोगे और चेक करने के बाद यहाँ पर आप देख लीजिए असाइनमेंट फॉर स्टूडेंट्स। अब ये असाइनमेंट उन स्टूडेंट्स के लिए है who were enrolled before, यानी जो 2022 से पहले पहले के एनरोल्ड हुए हैं, या यहाँ पर लिखा गया है बैकलॉग स्टूडेंट्स के लिए ये असाइनमेंट है। तो देख लीजिएगा आपको कौन कौन से ये जो टॉपिक्स हैं इन पर लिखना है आपके असाइनमेंट, ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, so thank you very much.